सेना में भर्ती होने का सपना देख रहे युवाओं को जल्द ही खुशखबरी मिल सकती है। दो साल बाद फिर से सेना भर्ती शुरू होने वाली है, लेकिन इस बार भर्ती नए फॉर्मूले से होगी, जिसके तहत जवानों को बेहद कम वक्त के लिए सेना में शामिल किया जाएगा। इस फॉर्मूले को टूर ऑफ ड्यूटी का नाम दिया गया है। कोरोना की शुरुआती दो लहरों के चलते देश भर में लॉकडाउन लगे, जिससे आर्मी भर्ती भी प्रभावित हुई। सिर्फ आर्मी ही नहीं बल्कि एयरफोर्स और इंडियन नेवी की भर्तियाँ भी दो साल के लिए प्रभावित हुई और हजारों नौजवान नौकरी से वंचित रह गए। देश के गाँव में नेशनल हाईवे के किनारे सुबह शाम दौड़ लगाते हुए सैकड़ों युवा नजर आ जाते हैं, लेकिन दो साल से बंद भर्ती से हजारों युवा ऐसे हैं जिनकी भर्ती की उम्र निकल चुकी है। सैकड़ों युवा ऐसे भी हैं जिनकी भर्ती की उम्र निकलने के करीब है, लेकिन युवाओं के लिए अब खुशखबरी है क्योंकि IndianArmy में जल्द ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होने वाली है। हालाँकि इस बार होने वाली भर्ती नए फॉर्मूले के आधार पर होगी। इस बार आर्मी भर्ती में नई टर्म लाई गई है जिसे टूर ऑफ ड्यूटी कहा जा रहा है। इस फॉर्मूले के तहत युवाओं को तीन से पाँच साल के लिए सेना में भर्ती किया जाएगा। मतलब ये हुआ कि इस बार की सेना भर्ती के तहत युवा लंबे वक्त तक सेना में सेवाएँ नहीं दे पाएँगे। तीन से पाँच साल बाद वे रिटायर हो जाएँगे। इस सीमा के बाद ऑफिसर या सैनिक चाहे तो अपनी सेवाएँ जारी रख सकते हैं। आमतौर पर सेना में भर्ती रिक्रूटमेंट रैली से होती थी, लेकिन इस बार शॉर्ट टर्म सर्विस के तहत भर्ती किए जाने की तैयारियाँ हो रही है। भारतीय सेना में युवाओं के लिए टूर ऑफ ड्यूटी का जल्द ऐलान हो सकता है। बता दें कि पहले अधिकारियों को ही टूर ऑफ ड्यूटी में शामिल करने का प्रस्ताव था, लेकिन अब अधिकारियों की जगह सैनिकों को भी शामिल किया जाएगा। तीन से पाँच साल की सेवा के लिए आवश्यक प्रक्रिया जल्द ही शुरू की जाएगी। जल्द शीर्ष नेतृत्व से इसकी हरी झंडी मिल पाएगी। सेना में अल्पकालिक सेवा की जरूरत इसीलिए महसूस की जा रही है कि वर्तमान में तीनों सेनाओं में एक लाख पच्चीस हजार तीन सौ चौंसठ पद खाली पड़े हैं। इस योजना को 2020 में सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे द्वारा लाया गया था। रक्षा मंत्रालय में हाल ही में इस पर ब्रीफिंग हुई है। इस व्यवस्था के तहत तीन या पाँच साल की सेवा पूरी करने के बाद युवाओं को अन्य सेवाओं में भर्ती के लिए सेना मदद करेगी। उन्हें रोजगार के अवसर मुहैया करवाए जाएँगे। समझा जा रहा है कि सेना प्रशिक्षण के दौरान उन्हें ऐसी सीख दी जाएगी जिससे कॉरपोरेट जगत में उनकी मांग बरकरार रहेगी। उन सैनिकों को टूर ऑफ ड्यूटी के तहत लिया जाएगा। इस योजना को अमल में लाने से सेना को आर्थिक मोर्चे पर भी भारी बचत होगी। कुछ छात्रों को 20 साल तक सेना में रखा जाता है। ऐसे छात्रों को सेना से मिलने वाली हर सुविधा मिलेगी। स्थायी सैनिकों को दिए जाने वाले वेतन भत्तों और पेंशन में सेना को हजारों करोड़ की बचत होगी।
इस सेवा में आने वाले सैनिकों में से कुछ को सेवा आगे भी जारी रखने का मौका मिलेगा। इससे सेना में यंग प्रोफेशनल भी मिलेंगे और पैसों की भी बचत होगी। सूत्रों के मुताबिक आईआईटी जैसे प्रतिष्ठित संस्थानों के छात्र जो उच्च तकनीकी दक्ष होते हैं, उन्हें प्रौद्योगिकी को विस्तार देने में मदद करने के लिए सेना में अल्प अवधि के लिए आकर्षित किया जाएगा। बाद में ये छात्र कॉरपोरेट जगत में अपना सेटलमेंट आसानी से कर सकते हैं।